Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं कुछ महत्वपूर्ण चोटों जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जैसे cramp, muscles pull, groin pull के बारे में बताने जा रही हूँ। दोस्तों, यह स्पोर्ट इंजरी यानी खेल में लगने वाले चोटों का आठवां पार्ट है। इसके पहले मैं सात पार्ट बना चुकी हूँ। इन सातों पार्ट के बारे में आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, जिसके अंतर्गत आप जोड़ों के चोटों के प्रकार एंड हड्डियों के चोटें, ऊतकों की चोटें, मांसपेशियों की चोटें, जोड़ों की चोटें एंड इन सब के बारे में पूरी डिटेल में जान सकते हैं। एंड दोस्तों, चाहे के वी एस हो, एन वी एस हो, U P T G T, P G T and L T हो, इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरे वीडियोज मेरे चैनल पे है। आप चैनल पे जा करके देख सकते हैं, तभी आपको विश्वास होगा दोस्तों, एंड अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। और जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं उन सबको मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा कर दूंगी। तो दोस्तों चलिए जानते हैं cramp, muscles pull, groin pull, ये तीनों क्या है। सबसे पहले हम जानेंगे Cramp. Cramp मतलब होता है ऐंठन। एक ऐसे होता है जैसा कि चित्र में दिख रहा है, एकाएक हमारे मसल्स में दर्द होने लगता है। जैसे आप कोई काम कर रहे हैं, बैठे हैं, तो एकाएक जब आप उठना चाह रहे हैं या बैठे ही हैं तो एकाएक दर्द होने लगता है, जैसे कि पेशी के जोरदार संकुचन के कारण या अनैच्छिक रूप से संकुचन के कारण पेशी तथा पेशी के समूह में ऐंठन आ जाता है। चाहे एक पेशी हो चाहे पेशी का समूह हो, उसमें ऐंठन आ जाता है, उसी को कहते हैं Cramp या ऐंठन। इसका मुख्य कारण होता है फिजियोलॉजिकल इम्बैलेंस, यानी शरीर में जैव रसायन का असंतुलन हो जाना। इसके कुछ निम्न कारण हो सकते हैं जिसके कारण हमारे शरीर में Cramp यानी ऐंठन आता है, जैसे कि जलवायु का बदलना। जब हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, जलवायु चेंज कर देते हैं, तो इस प्रकार की समस्या हमको आती है, मसल्स Cramp हो जाता है। अत्यधिक थकान, ओवरलोड के कारण, अत्यधिक आप थके हुए हैं, ओवरलोड कर लिए हैं तो भी ये समस्या उत्पन्न होता है। कुपोषण के कारण कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, जल, विटा-, विटामिन्स, खनिज लवण, ये सब आप अच्छे से नहीं ले रहे हैं उचित मात्रा में, तो आप कुपोषण के शिकार हो जाएंगे और इस प्रकार की समस्या उत्पन्न होगी। वार्म अप न होने के कारण, यानी शरीर को गरमाने की प्रक्रिया, किसी भी क्रिया या खेल को करने से पहले जो क्रिया, जो अभ्यास या एक्सरसाइज कराई जाती है उसे वार्म अप कहते हैं।
तो वार्म अप न होने के कारण भी ऐसी समस्या उत्पन्न होती है। गर्म वातावरण के कारण, वातावरण यदि ज़्यादा गर्म है या ठंड वातावरण के कारण या तो वातावरण एकदम ज़्यादा ठंड है तो दोनों स्थितियों में ये उत्पन्न होता है। तो ये था Cramp यानी ऐंठन। अब बात करते हैं Muscles Pull. पुल मतलब होता है दोस्तों खींच जाना। Muscle Pull यानी मसल का बहुत ज़्यादा खींच जाना, जैसे कि Muscle Pull यानी बलपूर्वक मांसपेशी के खींच जाने के कारण ही जब बलपूर्वक मांसपेशी खींच जाता है तो उसी को Muscle Pull कहते हैं। यह पेशी तथा टेंडन की चोट होती है, ठीक है, यह पेशी तथा टेंडन की चोट होती है। दोस्तों जैसा कि आप जान सकते हैं कि Muscle Pull, Strain, Sprain तीनों में क्या अंतर है। जैसा कि Strain जो होता है मांसपेशी या टेंडन के अत्यधिक यानी आवश्यकता से अधिक खींच जाने को कहते हैं Strain. और Spain जो होता है वो हमारे लिगामेंट यानी जो जो दो हड्डियों को जोड़ती है जो, उसी को हम कहते हैं लिगामेंट। लिगामेंट हमारे दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ती है। तो जो Spain होता है वो लिगामेंट के अत्यधिक खींच जाने के कारण होता है। लेकिन Muscle Pull क्या होता है, बलपूर्वक मांसपेशी के खींच जाने के कारण होता है। तो जहाँ भी Muscle Pull या बलपूर्वक मांसपेशी खींचने की बात हो तो वहाँ Muscle Pull होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है Groin Pull. Groin Pull क्या है? यह मांसपेशी खिंचाव की चोट है यानी Muscle Pull इंजरी है जो इस ग्रोन स्थान पर लगती है। ग्रोन स्थान यानी कहाँ पे ग्रोन स्थान है? यह स्थान जांघ और पेट की पेशियों के मिलने वाले स्थान के पास स्थित होती है, यानी जहाँ पे हमारे जांघ और पेट की मांसपेशी मिलती है उसी को ग्रोन स्थान कहते हैं, ग्रोन कहते हैं। तो वहीं पे जो मांसपेशी खिंचाव की चोट होती है उसी को हम Groin Pull कहते हैं। इसके अंतर्गत जांघ की पेशियां क्वाड्रिसेप्स, पेट की पेशी एब्डोमिन मसल्स, पेक्टिनियस, पेक्टिनस, सार्टोरियस, इलियोप्सोस आदि पेशियां आती हैं। दोस्तों जैसा कि ये Groin Pull जो होता है ये ज़्यादातर सबसे अधिक एक फुटबॉल खिलाड़ी को लगती है यह चोट। तो दोस्तों ये था आपका cramp, muscles pull and groin pull के बारे में। तो I hope कि दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में आपका जो बची हुई स्पोर्ट इंजरी है जैसे कि stitch, Charlie horse, muscle spasm, oedema, इसके बारे में बताऊंगी। फिर ये टॉपिक्स खत्म हो जाएगा। उसके बाद मैं डोपिंग एंड जो आपके मसाज है उसके बारे में बताऊंगी और जितना भी सिलेबस बचा हुआ है उसको पूरा कराऊंगी। तब उसके बाद एमसीक्यू क्वेश्चंस चलेगा।
तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।